नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। और इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे Exercise 6.3 का क्वेश्चन नंबर 5। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 5 बहुत ही इजी, बहुत ही छोटा क्वेश्चन है। चलिए जल्दी से इसको सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं। क्वेश्चन ये कह रहा है S and T are points on side P R and P Q of triangle P Q R such that angle P is equal to angle RTS. Show that triangle RPQ is similar to triangle RTS. अब सबसे पहले तो इसका फिगर हम ड्रॉ कर लेते हैं। यहाँ पर ये एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल PQR। अब यहाँ पर PR side पर और QR side पे दो पॉइंट्स हैं, S और T, ठीक है, और इनको आपस में मिला देते हैं। और ये पॉइंट इस तरीके से हैं that angle P is equal to angle RTS. ये दोनों एंगल्स आपस में बराबर हैं और हमें ये प्रूव करना है that triangle RQP is similar to triangle RTS. ये दोनों triangles आपस में सिमिलर हैं, ये हमको प्रूव करना है। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब यहां पर देखिए, in triangle RQP and triangle RTS, यहाँ पे देखिए ये है ट्रायंगल RQP और ये है ट्रायंगल RTS। इनको मिक्सअप मत करिएगा, एक बार इनको मैं अलग-अलग करके दिखा देता हूं। यहाँ पर देखिए यह है ट्रायंगल RQP और यह है ट्रायंगल RTS। समझ में आ गया आपको? चलिए चलिए अब यहां पर देखिए इन दोनों triangles में angle QPS, that means this angle is equal to angle RTS, that means this angle. ये दोनों एंगल्स आपस में बराबर हैं, ये तो दिया गया है। And angle R is equal to angle R, दोनों triangles में ये एंगल कॉमन है। अब इन दोनों triangles में दो एंगल्स आपस में बराबर हैं, तो क्या ये दोनों triangles सिमिलर होंगे? Yes, therefore triangle RPQ is similar to triangle RTS। ये दोनों triangles आपस में सिमिलर होंगे by double A similarity criterion. और दोस्तों यही हमको प्रूव करना था।